हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ B A 2ND YEAR HISTORY का hist 204 history of India 1707 से 1950 तक का जो क्वेश्चन पेपर है, जो कि सप्लीमेंट्री एग्जाम में आया हुआ था लास्ट ईयर, उसके ऊपर मैं बात करूंगा। और इसके साथ साथ जो इम्पोर्टेंट टॉपिक इस बार आपको आ सकते हैं, क्योंकि 13 को आपका ये एग्ज़ाम होने वाला है, तो उसके ऊपर भी मैं डिस्कस करूंगा। 203 के ऊपर हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। तो इसमें क्योंकि इसका जो सिलेबस है, टाइम पीरियड है, वो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा है, तो इसमें इसको हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो 1707 से लेकर एटीन, 1857 तक आपके कितने क्वेश्चंस रहेंगे, और दूसरा हम लेंगे 1950 से लेकर 1857 से लेकर 1915 तक का जो पीरियड है, है ना। तो इस तरह से हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है कंपलसरी, क्योंकि इस बार जो है वो आपके 10 क्वेश्चंस पूछे हुए हैं और एक एक नंबर का ही है। पिछली बार हो सकता है इस बार जो है वो आपको 5 क्वेश्चंस आए और दो दो नंबर के ये क्वेश्चंस रहें, क्योंकि ये सिलेबस ज़्यादा है इसलिए इसको जो है वो कवर करने के लिए 10 क्वेश्चंस जो है वो इसमें पूछे गए हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि पहला है कि पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई, रुहेलखंड का संस्थापक कौन था, प्लासी का युद्ध कब हुआ, महलवाड़ी प्रथा का प्रवर्तक किसे माना जाता है। तो इसमें सिलेबस में मैं डिस्कस करूंगा कि इस बार कौन से क्वेश्चन शॉर्ट में आपको आ सकते हैं। भारतीय दलीय वर्ग, दलित वर्ग का के संस्थापक कौन थे, वंदे मातरम का लेखक कौन था, बंगाल विभाजन किसने किया, कैबिनेट मिशन कब भारत आया, और 1940 भारत 1947 में गणतंत्र हुआ, ये सही है या गलत है, इसमें से आपको लिखना है। और भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम डैश में पारित हुआ। तो ये जो फर्स्ट पार्ट है आपका, इसके आप यहाँ पे क्वेश्चन नंबर डालिए, सेक्शन ए, सेक्शन ए लिखिए और क्वेश्चन नंबर 1 और उसके सब पार्ट जो है वो एक साथ ही करिए। अगर आपको इस, जब आप कर रहे हैं इसको अटेम्प्ट, तो अगर नहीं आते हैं सपोज आपको, तो आप लाइंस छोड़ लीजिए, क्योंकि एक एक लाइन के सारे के सारे क्वेश्चंस हैं और बाद में फिर आप उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर 1 का ही पार्ट 2 जो है इसको भी आपने एक साथ ही करना है, क्योंकि इसके भी सब पार्ट है। अगर आप इसको बीच में कहीं डाल देंगे तो फिर आपके नंबर जो है वो कट, कट जाएंगे। तो यहाँ पे पूछा गया है कि कर्नाटक के प्रथम युद्ध के दो कारण लिखिए, सिर्फ दो कारण बताए गए हैं। इस बार हो सकता है कि प्लासी के युद्ध के दो कारण बताएं, बक्सर के युद्ध के दो कारण बताएं, मुगल साम्राज्य के पतन के क्या कारण थे, उस, उस टाइप में आपसे पूछ सकते हैं। बंगाल का विभाजन पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। बंगाल का विभाजन इस वक्त हो सकता, बार हो सकता है कि ब्रह्मो समाज की स्थापना किसने की, आर्य समाज के बारे में बताएं या रामकृष्ण मिशन के बारे में बताएं। इस तरह से आपसे प्रश्न जो इस बार पूछे जा सकते हैं। फिर है आंग्ला मैसूर युद्ध है, उसके ऊपर भी आपसे पूछा जा सकता है। आंग्ला मराठा युद्ध शॉर्ट में उस, उसके ऊपर भी इस बार जो है वो क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। स्वराज दल के दो मुख्य उपलब्धियां बताइए। डांडी यात्रा पर टिप्पणी लिखिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन, साइमन कमीशन, है ना, इस इसके ऊपर भी आपसे जो है वो इस इस वाले उसमें जो है वो क्वेश्चंस आ सकते हैं यूनिट में। और संविधान सभा के गठन पर टिप्पणी लिखिए, तो यहाँ पे बैंक भारत का विभाजन उसके ऊपर भी आपको टिप्पणी जो है वो पूछी जा सकती है। अब हम सेक्शन we की बात करें तो इसमें पूछा गया है कि अहमद शाह अब्दाली द्वारा पंजाब पर किए गए आक्रमणों आक्रमणों का कि क्या प्रभाव पड़े। इस बार डिटेल में क्वेश्चंस आपको यहाँ से पूछा जा सकता है कि पानीपत की तीसरी लड़ाई के कारण, परिणाम और महत्व के बारे में बताएं। ये भी क्वेश्चन जो है वो आपका रिपीट हो सकता है। तो ये है हमारा इस वाले टॉपिक से पूछा गया है। या प्लासी और बक्सर के युद्ध में क्या अंतर था, क्या प्लासी के युद्ध ने किस तरह से, बक्सर के युद्ध ने किस तरह से प्लासी के अधूरे काम को जो है वो पूरा किया, इस तरह से आपका प्रश्न जो है वो पूछे जा सकते हैं। या थर्ड कार्नेटिक वॉर डिटेल में इस बार आपसे जो है वो पूछा जा सकता है। लॉर्ड कॉर्नवालिस के सुधारों का वर्णन कीजिए। इस बार लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में पूछा जा सकता है, है ना, उसकी जो रिफॉर्म्स है। बंगाल के स्थायी बंदोबस्त का पर आलोचनात्मक टिप्पणी लिखिए। सेक्शन सी, सेक्शन सी का यहाँ से आपका पूछा गया है। नाइन्टी ये जो है औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था का निर्माण, ये जो आपका पूछ रहे हैं कि expansion and consolidation of the British power with special reference to the Bengal, Mysore and Maratha. तो इसमें आपको आ सकता है इस बार कि आपका जो सहायक संधि थी लॉर्ड वेल्जली की, उसके बारे में भी आपसे जो है वो पूछ सकते हैं इस बार। यहाँ पे आपसे पूछा गया है टॉपिक नंबर फोर से social religious reform movement, Arya Samaj के प्रमुख सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। इसके और में पूछा गया है ये आर्य समाज। तो यहाँ तक अगर हम लें तो इसमें आर्य समाज आया हुआ है, इससे 1857 से पहले तक का। ब्रह्मो समाज इस बार आ सकता है, रामकृष्ण मिशन आ सकता है, है ना, सहायक संधि आ सकती है, है ना, लॉर्ड जो आपका विलियम बेंटिक है उसके रिफॉर्म्स के बारे में पूछ सकते हैं। पानीपत की तीसरी लड़ाई, प्लासी और जो बक्सर का बैटल है उसके बारे में डिटेल से जो है वो आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ तक इतने ही कुल मिलाकर जो है वो आपके क्वेश्चंस बनते हैं। अब हम सेक्शन अगर पार्ट टू पे चलें 1857 के बाद से लेकर 1915 तक का, तो पहला ही प्रश्न आपका यहाँ से बन जाएगा 1857। तो इसको आपको अगर इसको आप तैयार कर लेते हैं तो दूसरा क्वेश्चंस करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ से आपका एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा। 1857 के विद्रोह के प्रमुख कारणों का वर्णन कीजिए। इस बार हो सकता है कि आपके महत्व, इसके परिणाम क्या निकले उसके बारे में पूछ सकते हैं, है ना। और यहाँ पे पूछा गया कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की उत्पत्ति के प्रमुख कारणों का वर्णन कीजिए। इस बार हो सकता है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की उत्पत्ति, तो राष्ट्रीय कांग्रेस की उत्पत्ति और राष्ट्रीय जो राष्ट्रवाद की उत्पत्ति के कारणों का वर्णन कीजिए, तो वो सेम ही आपका क्वेश्चन जो है वो बनता है यहाँ पे। तो यहाँ से पूछा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, इसके कारण क्या थे। इस बार हो सकता है कि उदारवाद और उग्रवादी जो है, है ना, मॉडरेट एंड एक्सट्रीमिस्ट, उसके जो सिद्धांत है उसमें क्या अंतर था, इसके ऊपर भी आपसे प्रश्न जो वो पूछ पूछ सकते हैं। लेकिन राष्ट्रवाद के ऊपर जो है उसके उदय के क्या कारण थे, उसके ऊपर आपका क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा। तो ये हो गया हमारा सेक्शन डी। डी में से दो आपके पूछे गए हैं, एक तो राष्ट्रीय आंदोलन और अठारह सौ सत्तावन आएगा ही आएगा। फिर सेक्शन ई पे चलते हैं, तो यहाँ पे पूछा गया पाकिस्तान के निर्माण के क्या कारण थे, क्या ये अवश्यम है ना, वाज वाज this partitions इनवाइटेबल्स, है ना, क्या ये अवश्य था। तो यहाँ से आपका पूछा गया है ये आपका जो सांप्रदायिक growth of the communal politics, partition of India, और भारतीय संविधान की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो इस बार आपका जो है वो आपने एक तो कर लेना असहयोग आंदोलन, सिविल है ना, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन, और इसके साथ साथ जो है क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 का, उसको आपने डिटेल में देख लेना है। और शॉर्ट में जैसे मैंने आपको बताया साइमन कमीशन हो गया, स्वराज पार्टी हो गई, ये तो आपने देखना ही देखना है, दांडी मार्च हो गया, है ना, और जो है जो आपका कैबिनेट मिशन है या क्रिप्स मिशन प्लान है उसको भी आपने जो है वो देख लेना है। लेकिन लास्ट वाला संविधान वाले से यहाँ से आपका क्वेश्चंस रहेगा ही रहेगा। तो I hope इससे आपको हेल्प मिलेगी। Thank you very much.